Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दवा, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गेनोपैथिक मेडिसिन एस्पिडोस्पर्मा के बारे में। जो एस्पिडोस्पर्मा है प्लांट किंगडम से आती है और इस फैमिली का नाम है एपोसाइनेसी। एस्पिडोस्पर्मा को क्वेरबैको भी बोला जाता है और इसकी दो वैरायटीज़ होती हैं। एक वैरायटी का नाम है क्वेरबैको ब्लैंको और दूसरी वैरायटी का नाम है क्वेरबैको कोलोराडो। जो होम्योपैथिक मेडिसिन बनाई जाती है इसकी क्वेरबैको ब्लैंको टाइप से बनाई जाती है। इसको ब्राज़ीलियन फीवर रेमेडी भी बोला जाता है क्योंकि ब्राज़ील में इसको फीवर को डाउन करने के लिए बहुत समय से यूज़ किया जाता रहा है। फ्रेंड्स, इसको होम्योपैथी में डिजिटैलिस ऑफ लंग्स बोला जाता है। डिजिटैलिस ऑफ लंग्स मतलब जैसे हम जानते हैं कि जो डिजिटैलिस होता है वो हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा एक फेमस दवा है, फेमस औषधि है, इंस्टेंट काम करने वाली औषधि है। इसी तरह से ये लंग्स पे काम करती है और बहुत ही अच्छा असर दिखाती है। अगर हम बात करें इसके स्फीयर ऑफ एक्शन की, तो इसका जो मेन एक्शन होता है वो आपके रेस्पिरेटरी सेंटर्स और आपके लंग्स यानी फेफड़ों पर होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन-कौन से कंडीशंस में ये मेडिसिन काम करती है और किस इमरजेंसी कंडीशन से आपको ये बचा सकती है। सबसे पहले ये काम करती है आपके रेस्पिरेटरी सेंटर्स पर। अगर आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो रही है, S P O two levels आपके डाउन हो रहे हैं, उस कंडीशन में ये रेस्पिरेटरी सेंटर्स को स्टिमुलेट करती है और ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड बढ़ाती है। जैसे कि अगर आपका एस पी ओ टू बहुत डाउन हो रहा है, एस पी ओ टू हमेशा आपका 95 से अबव होना चाहिए। अगर आपने देखा कि आजकल कोविड की कंडीशन में भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है कि एस पी ओ टू लोगों का डाउन हो रहा है, तो अगर आपका S P O two ninety five से ऊपर रहता है देन इट्स ओके, बट अगर आपका S P O two down होने लगता है तो इमीडिएटली इस मेडिसिन को लेने से आपका S P O two immediate increase होता है। तो आपके ब्लड में ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी दवा है। इसके अलावा अगर आपके फेफड़ों की जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनकी हार्डनिंग हो जाती है, जिसको हम मेडिकल टर्म्स में पल्मोनरी स्टेनोसिस बोलते हैं, तो उस कंडीशन में भी ये मेडिसिन बहुत काम की है। उसमें ये स्टेनोसिस को कम ख़त्म करके, क्योंकि अगर स्टेनोसिस हो जाएगा तो वहाँ पर ब्लड सप्लाई इफेक्टेड हो जाएगी, तो स्टेनोसिस को ख़त्म करके वहाँ पर नॉर्मल ब्लड फ्लो को बढ़ाती है। इसके अलावा एक कंडीशन होती है फ्रेंड्स, emphysema. अगर हम बात करें emphysema क्या होता है, तो emphysema में क्या होता है कि जो हमारे एल्वियोलाई होते हैं, मतलब छोटे-छोटे से बबल्स जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसके अंदर ऑक्सीडेशन होता है, खून आता है हार्ट से और वहाँ पर एक्सचेंज ऑफ एयर होता है, तो वहाँ पर जो एल्वियोलाई होते हैं वो छोटे-छोटे से शेप्स में होते हैं। emphysema के कंडीशन में क्या होता है कि जो, आ, जो छोटे-छोटे से एल्वियोलाई होते हैं उनकी वॉल्स जो है बीच से ख़त्म होने लगती हैं और जो छोटे-छोटे से होते हैं वो बिग साइज़ के बन जाते हैं। तो वहाँ पर क्या होगा कि अगर आपके पास कोई चीज़ है छोटी-छोटी है और एकदम से बड़ी साइज़ की हो गई तो ऑब्वियसली उसका सरफेस एरिया कम हो जाता है।
जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होता है उतना ज़्यादा अच्छी तरह से ऑक्सीडेशन हो पाता है। emphysema के केस में सरफेस एरिया कम हो जाता है और सही से ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता है। तो उन केसेस में जब emphysema के कारण आपको breathlessness की प्रॉब्लम हो रही है, सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है या छोटी छोटी सी सांस आ रही है, दम घुटने जैसा लगता है, तो ऐसे कंडीशन में भी एस्पिडोस्पर्मा बहुत उपयोगी दवा है। इसके अलावा फ्रेंड्स जो cardiac asthma होता है, जिसमें कि आपको सांस लेने की तकलीफ़ में जो लंग्स है उसकी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम हार्ट में है, उन केसेस में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। तो cardiac asthma के केस में भी एस्पिडोस्पर्मा बहुत अच्छी तरह से उपयोग की जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स ये जो मेडिसिन है एस्पिडोस्पर्मा यूज़ किया जाता रहा है पल्मोनरी थ्रोम्बोसिस के लिए। अगर ब्लड वेसल्स के अंदर क्लॉट्स जमा हो गए हैं और क्लॉट्स को हटाने के लिए ये मेडिसिन उपयोग की जाती रही है। इसके अलावा जिन लोगों को दम घुटता है, दमा की कंडीशन है, जिनको पंप लेने पड़ते हैं, पंप को छुड़ाने के लिए भी मेडिसिन बहुत ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि ये इमीडिएट आपके रेस्पिरेटरी सेंटर्स को स्टिमुलेट करती है, ऑक्सीडेशन बढ़ाती है और जो आपकी जो दम घुटने जैसी कंडीशन होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाती है, उन कंडीशन में भी काफ़ी ज़्यादा आराम देती है। इसके अलावा अगर आपको यूरीमिक dyspnoea है, मतलब आपके ब्लड में अगर यूरिया बढ़ गया है, तो उस कंडीशन में भी ये दवा बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो फ्रेंड्स जो एस्पिडोस्पर्मा होती है, भले से इसका जो main sphere of action respiratory centres और फेफड़े यानी लंग्स रहता है, लेकिन कुछ और पॉइंट्स हैं जहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है। जैसे कोल्ड एंड कफ के कंडीशन में जब सर्दी ज़ुकाम के कारण सांस लेने में दिक्कत हो रही है, breathlessness की शिकायत हो रही है, वहाँ पर भी ये उपयोगी दवा हो जाती है। इसके अलावा ये सेक्सुअल पावर को बढ़ाने के लिए भी उपयोगी है। अगर सिम्टम्स मैच करते हैं तब इस मेडिसिन को सेक्सुअल पावर्स को इम्प्रूव करने के लिए भी दिया जाता है, चाहे मेल्स हो या फीमेल्स हो। इसके अलावा फीमेल्स के केसेस में मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स के केसेस में इस मेडिसिन को लेने से काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जहां पर एस्पिडोस्पर्मा का उपयोग किया जाता है, वो है want of breath after exercise. कुछ लोग होते हैं जिनको थोड़ा सा भी एक्सर्शन करने के बाद दम घुटने लगता है, जैसे थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़ लिया, थोड़ा सा काम कर लिया, कोई मेहनत वाला काम कर लिया तो दम घुटने से लगता है, तो उन कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो हर एक इंसान जिसको किसी भी तरह की रेस्पिरेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है, सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है, दमा रहता है, चाहे वो नॉर्मल दमा हो चाहे वो cardiac asthma हो, उन सभी कंडीशन में इस मेडिसिन को उपयोग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम बात करें करंट सिचुएशन, अगर covid 19 के सिचुएशन की बात करें तो इसमें भी जब तक आपको हॉस्पिटलाइजेशन नहीं मिल पा रही है, ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है, तब तक आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। साथ के साथ अपनी एलोपैथिक मेडिसिन के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको बहुत अच्छा असर मिलेगा, बहुत इमीडिएट रिलीफ मिलेगा। बात करते हैं कि इसको लेने का कैसा तरीका होना चाहिए। तो फ्रेंड्स एस्पिडोस्पर्मा को लेने के लिए इसका थ्री एक्स पोटेंसी और मदर टिंचर फॉर्म ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। तो अगर आपको इमीडिएट कोई प्रॉब्लम हो, रेगुलर टर्म में अगर आप ले रहे हैं तो उसको आप थ्री एक्स पोटेंसी में ले सकते हैं, दो महीना तीन महीना लगातार इसको लिया जा सकता है। लेकिन अगर एक्यूट कंडीशन हो रही है, तुरंत पेशेंट को चाहिए, चेहरा नीला पड़ रहा है, सांस नहीं आ पा रही है, छोटे छोटे से सांस आ रही है या तकलीफ़ के साथ सांस आ रही है, तो उन सभी फॉर्म्स में आप इसको मदर टिंचर फॉर्म में लें। तो इसको कंबाइन कर सकते हैं दो मेडिसिन के साथ में। अगर पैनिक के साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, पेशेंट घबरा भी गया है, बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस हो रही है, तब आप इसको एकोनाइट के साथ ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको अकेले भी ले सकते हैं। तो एस्पिडोस्पर्मा के मदर टिंचर फॉर्म को लेना है, थोड़े से गुनगुने पानी को लेना है, उसमें दस बूंदें इसकी डालनी है और थोड़े थोड़े देर बाद रुक रुक करके इसको पीना है। तो दो से तीन चार मिनट के अंदर इसको पूरा ख़त्म करना है और उसके बाद फिर अगली डोज़ लेनी है, फिर तीसरी डोज़ लेनी है, मतलब दिन में तीन बार आपको इसको थोड़े से पानी में डालकर लेना है। अगर हम बात करें बच्चों की, तो ये प्लांट से बनी हुई मेडिसिन है और बच्चों के लिए भी पूरी तरह से सुरक्षित है। लेकिन आप कोशिश करें कि जब बच्चों को आप इस दवा को दे रहे हैं तो ज़रूर किसी डॉक्टर से मिलने के बाद ही लें। उसके उसके अलावा फ्रेंड्स, ये जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है या जो बच्चों को फीड कर रही हैं उनके लिए भी ये दवा पूरी तरह से सुरक्षित है, लेकिन फिर भी किसी डॉक्टर को कंसल्ट करने के बाद ही दवाई लें। इसके अलावा जो लोग डायबिटिक हैं, जो जिनको थायराइड का प्रॉब्लम है, वो इस मेडिसिन को बिल्कुल बिना किसी प्रॉब्लम के ले सकते हैं, किसी भी तरह की उनको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, कोई भी ऐसी कंडीशन जिसमें ऑक्सीजन डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है लेकिन आपके शरीर के अंदर ऑक्सीजन नहीं है, आपका S P O two down हो रहा है, तो उन कंडीशन में आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। आप इस मेडिसिन को लेने से पहले अपना S P O two check कर सकते हैं। अगर नॉर्मल से कम है तो उसको तुरंत आप थोड़े से पानी में डालकर दस बूंदें इसके ले सकते हैं। उसके बाद फिर से आप इमीडिएट अपना S P O two check कर सकते हैं और इमीडिएट आपके एस पी ओ टू यानी oxygen levels in the blood आपको फ़र्क दिखेगा। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी aspidosperma Homeopathic medicine के बारे में। एक प्लांट किंगडम से आने वाली बहुत ही सेफ और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन इस मेडिसिन के बारे में मैंने जो आपसे शेयर किया आपको पसंद आई होगी और आपके काम की होगी। और इस समय ये वीडियो सबके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है क्योंकि रेस्पिरेशन की प्रॉब्लम पूरी इंडिया में परेशान कर रही है। तो आप इस वीडियो को अपने लव्ड वन के साथ, अपनी फैमिली, अपने नोन्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। Wishing a very good health. Thanks for watching.